नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। वीडियो की स्टार्टिंग में आप सभी के साथ ये कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी के साथ लेके आया हूं। यहां डेटा ड्रिवन बात करूंगा और कुछ बड़े नाम जो कह रहे हैं 2024 में बाजार क्रैश होगा, कितनी सच्चाई है इसका जवाब आपको वीडियो के दौरान ही मिल जाएगा। जो कि प्रिडिक्शन जो मैं पढ़ रहा हूं, जो पढ़ा है मैंने अभी, उसमें यह दिखा रहा है कि ऐसा नहीं है कि जब जब इन्होंने कहा है तब तक सच बैठा है। अगर ऐसे होते तो फिर तो भगवान का नाम दिया जाता नहीं। तो प्रिडिक्शन करना सबकी मर्जी है, सबका अपना अपना हक है कि भाई कोई भी मार्केट को लेकर प्रिडिक्शन कर सकता है, लेकिन आप और हम प्रिडिक्शन करें तो उसको कोई नहीं वैल्यू देगा। कोई ऐसा व्यक्ति प्रिडिक्शन कर रहा है जिसका बड़ा नाम है तो उसको वैल्यू देनी चाहिए। और एक ऐसा डेटा जो बताता है कि जब भी लीप ईयर आती है बाजार क्रैश होता है, एग्जाम्पल भी दूंगा मैं। तो इस वीडियो को एंड तक बहुत जरूरी है देखना, क्योंकि आपके पैसे का सवाल है। इक्विटी मार्केट आपको भी पता है, मुझे भी पता है, कोविड के बाद से कोई मेजर करेक्शन नहीं दिखाया है, वन साइडेड रैली दी है। और थोड़ी बहुत 10% की अगर करेक्शन आई थी तो वो आपका आई थी रशिया यूक्रेन वॉर जब हुई थी, 3 महीने के करीब वो मैटर रहा था, 10% बाजार नीचे आया था, लेकिन उसके बाद जो बाउंस बैक आया वो काफी शार्प आया। अभी हम लोग फ्रेश लाइफ हाई पे खड़े हैं। Nifty, bank Nifty, mid cap, small cap, सबके सब रॉकेट हुए पड़े हैं। निवेशकों ने अपने शेयर्स में 4-4, 5-5 गुना पैसा किया है विद इन अ ईयर। तो क्या यहां गिरावट आने वाली है? देखिए, ये सारी चीजें ये बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करती हैं कि इनकी वजह से बाजार गिरेगा, ये बिल्कुल तर्कलेस बात है। लेकिन अब मैं आता हूं डायरेक्टली आपके साथ डेटा पे। तो यहां जो रिपोर्ट आई है, दो बड़े नाम हैं, वो पहले बता देता हूं। एक जेपी मॉर्गन, जिसे आप और हम अच्छे से जानते हैं जेपी मॉर्गन को, कि भाई इनकी बाजार को लेकर आए दिन कोई ना कोई रिपोर्ट आती रहती है। और सेकंड है रॉबर्ट टी कियोसाकी। अब इनका नाम आपने नहीं सुना होगा डेफिनेटली। मैं आपको बता दूं, ये वो हैं जिन्होंने rich dad and poor dad book लिखी है। आप सभी ने इस बुक का नाम जरूर सुना होगा एंड कहीं ना कहीं फ्रंट पेज, बैक पेज, कोई पेज किसी ना किसी के मुंह से या डायरेक्ट खुद पढ़ा भी होगा rich dad and poor dad का। अब इन लोगों का क्या मानना है इसको समझते हैं। तो सबसे पहले जेपी मॉर्गन की बात की जाए तो इन्होंने कहा है कि भाई साहब 2024 में बाजार गिर सकता है 20% तक, 22,000 के हिसाब से कह रहे हैं 17,500 के आसपास निफ्टी पहुंच सकता है। सेकंड, रॉबर्ट टी कियोसाकी का मानना यह है कि मार्केट में 2024 में एक करेक्शन आ सकती है। अब ये क्या तर्क लगा रहे हैं, क्या इनका मानना है, उसको समझते हैं। पहला इनका मानना यह है कि जो मतलब सबसे मेन इनका आ रहा है यील्ड कर्व इन्वर्जन, जहाँ पे ये शॉर्ट टर्म बॉन्ड यील्ड वगैरह को देख रहे हैं कि ऊपर जा रही है और ये सब चीजें मार्केट के फेवर में नहीं है। सेकंड ये देख रहे हैं फंडामेंटल्स वर्सेस वैल्यूएशन गैप, और ये मेरा मानना भी है। फंडामेंटल्स इंप्रूव है, नो डाउट अच्छे हैं, लेकिन वैल्यूएशन गैप आ गया है, बहुत कंपनियों में आ गया है। वैल्यूएशन गैप इस तरीके से भी आ गया है कि आपकी जो स्मॉल कैप कंपनियाँ थी वो लार्ज कैप हो गई हैं, और जो लार्ज कैप थी स्टिल सेम पड़ी हैं, मिड कैप थी वो लार्ज कैप हो गई हैं और लार्ज कैप सेम पड़ी हैं, ठीक है। तो ये वैल्यूएशन गैप डेफिनेटली है। ये कैसे फुलफिल हो सकता है? दो तरीके हैं, या तो लार्ज कैप कंपनियाँ डबल हो जाएँ, या फिर आपकी स्मॉल कैप वापस से हल्का फुल्का करेक्ट हो और मिड कैप भी करेक्ट हो। दो तरीके हैं। तो लार्ज कैप का डबल होना मेरे को लगता है ज्यादा मुश्किल है as compare to small cap और मिड कैप का करेक्ट होने से ज्यादा। वो करेक्ट हो सकते हैं क्योंकि वो भागे बहुत ज्यादा हैं। आप कोई भी फंड हाउस उठा के देख लो, म्यूचुअल फंड्स की बात कर रहा हूं, स्मॉल कैप के रिटर्न्स ऐसे दिखते हैं, लालच आ जाता है देखते ही, पचास परसेंट साठ परसेंट के रिटर्न्स, पाँच साल की कैगर में चालीस परसेंट के रिटर्न्स, ये कोई रिटर्न है भाई? म्यूचुअल फंड पंद्रह बीस परसेंट के लिए जाने जाते थे, बारह पंद्रह, लेकिन आज की डेट में अगर किसी को बारह पंद्रह परसेंट बोलो तो वो सामने से फंड के नाम बताता है, अरे ये तो साठ परसेंट दे रहा है, ये तो पंद्रह परसेंट, ये तो पच्चीस परसेंट दे रहा है, जिसलिए बाजार कभी जाना ही नहीं गया। सेकेंड थिंग, यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि जो लोग बॉन्ड्स में, एफडी में, म्यूचुअल फंड्स में पैसा लगा के बैठे हुए हैं, वो लोग ज्यादा सेफ फील करेंगे as compare to direct equity market. उनका पैसा भी हल्का फुल्का टूट सकता है, लेकिन इक्विटी मार्केट में जिसने डायरेक्ट निवेश करा उसके मुकाबले इन सब का बहुत कम टूटेगा। तो ये एक और बड़ा पॉइंट है। रुचि लोगों की म्यूचुअल फंड्स की तरफ ऑलरेडी बढ़ रही है और इस तरीके की रिपोर्ट डेफिनेटली म्यूचुअल फंड्स को और ज्यादा, अ, हाईलाइट करती हैं। तो ये एक और बड़ी चीज थी। थर्ड इनका पॉइंट है weakness in interest rates and corporate balance sheets. Fourth point इन्होंने दिया है पास्ट प्रिडिक्शन एंड ट्रेंड्स, इसको समझते हैं। तो जेपी मॉर्गन की बात की जाए तो इन्होंने 20% के फॉल की 2023 5 अक्टूबर को भी बात करी थी, जो कि पूरी तरीके से गलत हो गया, ठीक है। तब एक, आ, उन्नीस छह सौ के करीब निफ्टी थी और आज इक्कीस छह सौ छोड़ो बाईस हजार हो गई। यहाँ पे इक्कीस छह सौ लिखा हुआ है, चार पांच ट्रेडिंग सेशन पहले की रिपोर्ट है जो मैं अभी पढ़ रहा हूँ। तो क्या हुआ, मार्केट ने इनकी प्रिडिक्शन गलत दिखाई है। वहीं अगर रॉबर्ट टी कायोसाकी की बात करी जाए तो इनकी भी बहुत सारी प्रिडिक्शन गलत हुई है। ऐसा कुछ नहीं है जो ये बोलते हैं वो होगा ही होगा, नहीं जी, मार्केट है सबसे सुप्रीम है, लेकिन लोग कंसर्न जता रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। अब मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग डेटा पे आता हूं। लीप ईयर आप सभी को पता है, जिस साल में 29 फरवरी होती है उसको लीप ईयर का नाम दिया गया है।
जिसको भी, जो भी ईयर होता है आपका, अगर वो फोर से डिवाइडेबल है तो उसको लीप ईयर कहा जाता है। फोर के टेबल में अगर वो आ रही है, फॉर एग्जाम्पल आपका 2008 लीप ईयर था, मार्केट क्रैश हुआ था। 2012 भी आप कह सकते हो लीप ईयर है, नहीं हुआ। वो मैं कह रहा हूँ ये डेटा है भाई साहब, जो चीज दिख रही है बता रहा हूँ। 2000 लीप ईयर था, मार्केट क्रैश हुआ था। 1992 लीप ईयर था, मार्केट क्रैश हुआ था। 2020 लीप ईयर था, कोविड में मार्केट क्रैश हुआ था। एंड अगेन 2024 लीप ईयर है, क्या बाजार क्रैश होगा, ये सवाल उठता है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा है जहां पे लीप ईयर में बाजार गिरता है, ज्यादातर ऐसा डेटा निकल के आया है, और गिरता नहीं है, क्रैश होता है। वन मोर थिंग, यहाँ पे जो चीज कही गई है वो प्योर डेटा ड्रिवन नहीं है। मतलब मैंने जो बोली है वो तो इन लोगों की रिपोर्ट ही पड़ी है, एज इट इज बोली है, लेकिन इनकी बात को ध्यान में रख के आप अपनी पोजीशन चेंज कर रहे हो वो गलत है। आपको खुद को खुद समझाना है कि भाई साहब क्या मैं यहां से एग्जिट लूं, बने रहूं, क्योंकि आज आप एग्जिट ले लो, दस दिन बाजार भागा, आपको यार गलत करा बेच के और फिर महंगे में लगा रहे हो तो वो ज्यादा नेगेटिव हो जाएगा। आपको अपने पैसे को उठाकर म्यूचुअल फंड्स में लगाना है, एफडी करनी है, इक्विटी मार्केट को वेटेज कम देना है, ये सब आप बैलेंसिंग करनी है, इसे कहते हैं बैलेंसिंग करना। ये आप चाहो तो कर सकते हो। इसके लिए आपको पेशेंस रखने पड़ते हैं, इसके लिए आपको लालच फ्री होना पड़ेगा, यार लगा रहता तो ज्यादा पैसा बन जाता, ये सब दिमाग में थॉट नहीं आने चाहिए। तो ये मेरे हिसाब से बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा था जो मैंने डिस्कस किया। आपको क्या लगता है 2024 में क्रैश होगा नहीं होगा, वो बताइएगा। इवेंट के हिसाब से देखा जाए तो भाई साहब तीन बड़े इवेंट हैं, एक आपका है यूएस इलेक्शंस, दूसरा जनरल इलेक्शन और तीसरा इंटरेस्ट रेट्स का कट होना। कब होंगे पता नहीं है। तो ये तीन बड़े ट्रिगर्स हैं मार्केट के लिए। अगर आप म्यूचुअल फंड्स को लेकर इंटरेस्टेड हो रहे हैं या फिर आप वहां पे निवेश करना चाहते हैं, चीजें समझ में नहीं आती हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जेड फंड का लिंक है, वहां से आप एसआईपी शुरू कर सकते हैं और लमसम भी लगा सकते हैं। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक डिटेल्ड वीडियो थी मार्केट क्रैश को लेकर। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.